और पांच सालों का एब्सोल्यूट रिटर्न होगा 225, 225% से भी ज्यादा। तीन सालों में उन्हें 210 से 212% के साथ उनका एक लाख का अमाउंट तीन लाख बारह हजार रुपए का रिटर्न देगा। नमस्कार दोस्तों, आज का पूरा video ICICI Prudential best mutual fund का होगा। इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का कौन सा है वो तीन बेस्ट म्यूचुअल फंड जिसमें महज 500 की sip या लमसम इन्वेस्ट करके बहुत ही जल्द करोड़ों रुपए बना सकते हैं, साथ में जो सेफ हो, सिक्योर हो और आईसीआईसीआई बैंक के अंदर सबसे ज्यादा रिटर्न देता हो। अगर ओवर the past देखा जाए ना तो ICICI mutual fund का ये टॉप तीन स्कीम जो अभी मैं आपको बताने वाला हूं, ये टॉप तीन फंड तीन से चार गुना का रिटर्न इन्वेस्टर को दे रहा है बीते कई सालों में। अब इससे ज्यादा रिटर्न कोई क्या ही दे सकता है, ठीक है जी। तो आज हम आपको बताने वाले हैं आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का top most mutual fund with example, यानी कैलकुलेटर के साथ साथ इसका पूरा डिटेल हम आपको बताएंगे। तो ऐसे और उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अब चूंकि दस हजार का फैमिली अपना पूरा हो चुका है, अब अगला टारगेट है फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का। तो अगर आपको Finance Review चैनल का वीडियो उपयोगी लगता हो ना तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने पिछले कई वीडियोस में आपको बता रखा है कि कैसे आप खुद से एक बेस्ट म्यूचुअल फंड चुन सकते हो। अगर आपको नहीं पता हो और चैनल पे आप नए हैं तो बस एक मिनट के अंदर अंदर बेसिक समझते हैं कि मान लिया जाए सबसे पहले क्या करना है, अलग अलग इन्वेस्टिंग प्लेटफॉर्म से, अलग अलग साइट से उसके बेस्ट म्यूचुअल फंड का एक लिस्ट तैयार कर लेना है। फिर हर एक उस म्यूचुअल फंड को कंपेयर करना है किससे, नेट एसेट वैल्यू से, कि पहले का उसका नेट एसेट वैल्यू कितना था, अभी का नेट एसेट वैल्यू कितना है, किस फंड ने सबसे ज्यादा एनुअलाइज रिटर्न दिया है, किस फंड ने सबसे ज्यादा एब्सोल्यूट रिटर्न दिया है। ये सब कंपेयर करते करते फिर धीरे धीरे उसका एक्सपेंस रेशियो कितना है, एक परसेंट से कम है या नहीं, उसका फंड साइज वन थाउजेंड करोड़ से ज्यादा है या नहीं, फाइव स्टार रेटिंग में कितना रेटिंग उसे मिला है। फिर चेक करना है होल्डिंग कि मान लिया जाए आप आज से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना स्टार्ट करते हो तो आपका पैसा कहां कहां लगाया जाएगा और जो एसेट्स लगाएगा उस मैनेजर का जो एक्सपीरियंस होगा वो कितने सालों का होगा। ये सब कुछ चेक करने के बाद अगर सारा कुछ सही लगेगा, जो म्यूचुअल फंड सबसे आगे होगा उसमें इन्वेस्ट कर देना है। दोस्तों, इन सारे कंडीशन के साथ साथ पास्ट के ग्रोथ हिस्ट्री और फ्यूचर के ग्रोथ पोटेंशियल को ध्यान में रखते हुए हमने भी आईसीआईसीआई के टोटल नब्बे फंड में से तीन बेस्ट म्यूचुअल फंड को शॉर्टलिस्ट किया है। लेकिन उससे पहले मैं एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप चाहते हो sip करना या लमसम इन्वेस्टमेंट करना या फिर स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कोई इन्वेस्टमेंट करना हो तो ऑल इन वन टोटल तीन चार एप्लीकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप अगर चाहे तो उसे रजिस्टर्ड कर सकते हैं। ऐसे अगर मेरी सलाह मानो तो इसमें सबसे बेस्ट रहेगा ग्रो एप्लीकेशन, जिसका यूज मैं भी करता हूं। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, आप स्पॉन्सर मत समझना, क्योंकि मैं भी अपना आपको मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूं कि बिल्कुल फ्री है, मैं भी इसका यूज करता हूं। अगर आप चाहो तो आप भी इसे यूज कर सकते हो। यहां हमने तीसरे नंबर पे रखा है ICICI prudential commodities fund को। इस फंड को मार्केट में आए पांच साल भी पूरा नहीं हुआ है और जब से ये फंड चल रहा है ना जब से लेकर अब तक इसने 34 से 35% का रिटर्न इन्वेस्टर को दिया है। इसका फंड साइज ग्यारह करोड़ के लगभग का है। एक्सपेंस रेशियो 1% है। विद इन 3 मंथ का एग्जिट लोड 1% है और मिनिमम 100 की SIP से अपना इन्वेस्टमेंट यहां स्टार्ट कर सकते हैं। अगर इस फंड के नेट एसेट वैल्यू की बात करें ना, तो 3 साल पहले इसका नेट एसेट वैल्यू था 11 से 12 रुपए, जो आज के डेट में हो चुका है 32-33 रुपए, यानी 32 से 35 रुपए के लगभग। यहां 3 साल में टोटल एनुअलाइज्ड रिटर्न है मोर देन 43%। ध्यान रहे इस ग्राफ के दौरान जिस रिटर्न की बात होगी वो होगा एनुअलाइज्ड रिटर्न, यानी साल दर साल का रिटर्न, लेकिन कैलकुलेटर के दौरान जिस रिटर्न की बात होगी वो होगा एब्सोल्यूट रिटर्न, यानी कि 3 साल या 5 साल में टोटल इसने कितना रिटर्न दिया है। अब अगर एक साल पहले का नेट एसेट वैल्यू देखें तो एक साल पहले का नेट एसेट वैल्यू था 25 से 27 रुपए के आसपास, जो अब बढ़कर हो चुका है 32 से 35 रुपए के आसपास। इस दौरान एक साल का टोटल एब्सोल्यूट रिटर्न है 24.5% से ज्यादा का। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये फंड अभी 4 से 5 सालों का ही है, तो जब से ये फंड चल रहा है, जब से लेकर अभी तक इसने ना एनुअलाइज टोटल 34 से 35% का रिटर्न इन्वेस्टर को दिया है, यानी कि साल दर साल अप्रोक्स 35% का रिटर्न हर साल इसने अपने इन्वेस्टर को दिया है। अब अगर इसके होल्डिंग की बात करें कि इस फंड के मैनेजर ने कहां और कितना एसेट्स लगा रखा है, तो जी टोटल 29 कंपनी में एसेट्स लगा हुआ है, जिसमें टोटल का सबसे ज्यादा एसेट्स है 8.9% जिंदाल स्टेनलेस में, उसके बाद 7.7% टाटा स्टील पे है, उसी तरह से JSW steel, UltraTech cement, NMDC steel, Jindal steel, Ambuja cement, ACC limited, Orient cement, Dalmia, Hindalco industry. ऐसा लग रहा है ना कि जैसे जितना टॉप मोस्ट कंपनी है स्टील का या सीमेंट वगैरह का ना, इस फंड के मैनेजर ने सब में अपना एसेट्स लगा रखा है भैया, कि भैया जाओगे तो जाओगे कहां, अगर एक स्टील डूबा तो दूसरा स्टील उठ जाएगा, अगर एक सीमेंट डूबा, एक सीमेंट का कंपनी लॉस में जाएगा तो दूसरा तीसरा सीमेंट का कंपनी अच्छा खासा रिटर्न दे जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए आए दिन में अभी स्टील का खपत कम नहीं होने वाला, उल्टा और बढ़ेगा ही बढ़ेगा, और हो ना हो घर, बिल्डिंग, रोड, कंस्ट्रक्शंस का काम भी अभी नहीं रुकने वाला, तो ये सब जाएंगे जाएंगे कहां, रिटर्न तो देगा ही देगा। ऐसे ऑल ओवर अगर सेक्टर वाइज देखा जाए तो सबसे ज्यादा एसेट्स लगा हुआ है मेटल्स एंड माइनिंग सेक्टर में 44.6%, उसी तरह से कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 36.4%, एनर्जी में 11.6% और बाकी का बचा हुआ केमिकल सेक्टर में 7.4% एसेट्स लगा हुआ है। अब अगर मान लिया जाए कोई व्यक्ति आज से 3 साल पहले पांच पांच हजार की SIP शुरू करता, तो आज से 3 साल पहले से अब तक का उनका टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो जाता है 1,80,000 रुपए, और उन्हें आज के डेट में टोटल कितना मिलता, 2,53,500 रुपए। लगभग इस दौरान उन्हें टोटल जो एब्सोल्यूट रिटर्न मिला है वो मोर देन 40% का है। वहीं अगर कोई व्यक्ति वन टाइम इन्वेस्टमेंट करने की सोचते 3 साल पहले की, मान लिया जाए 3 साल पहले वो वन टाइम इन्वेस्टमेंट करता है, मान लीजिए एक बार में वो 1 लाख रुपए निवेश करता है, तो इस दौरान उन्हें 190 से एक 93% का रिटर्न मिलेगा और उनका 1 लाख का अमाउंट 2,90,000 से 3 लाख के बीच का बन जाएगा। यहाँ टोटल 3 गुना का रिटर्न मिलने वाला है भाई। अच्छा, अब मान लिया जाए आप लोग कम्युनिटीज फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप रिस्क ले सकते हो, या फिर किसी ने इन्वेस्ट कर रखा है तो उनके लिए ये फंड सही रहेगा, क्योंकि देखिए इस फंड का ना, इस म्यूचुअल फंड में ऐसे ऐसे कंपनी का नाम है जिसका 5-10 साल अभी कुछ नहीं बिगड़ने वाला, तो आप रिस्क ले सकते हो। इसके बाद आईसीआईसीआई का दूसरा best mutual fund ICICI Prudential infrastructure direct growth. हालांकि इसका रिटर्न बहुत अच्छा है, लेकिन इसे मैंने 2 नंबर पे इसलिए रखा ना क्योंकि इसका एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा ज्यादा है, 1.5% के लगभग का है। और बाकी फिर सब कुछ ठीक ठाक ही है। रेटिंग भी 4 स्टार है, फंड साइज भी 2986 करोड़ का है, एग्जिट लोड विद इन 15 दिनों का 1% है। और तो और यहां भी मिनिमम 100 के SIP से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। अगर इसके नेट एसेट वैल्यू की बात करें तो 3 साल पहले इसका नेट एसेट वैल्यू था 40 से 42 रुपए के लगभग, जो आज के डेट में अभी जो हो चुका है 135 रुपए के आसपास। इस केस में 3 साल का एनुअलाइज रिटर्न है मोर देन 46%। इसके बाद यदि 5 सालों के एनुअलाइज रिटर्न की बात करें तो 23 से 23.5% का एनुअलाइज रिटर्न मिला है, जहां 5 साल के पहले का नेट एसेट वैल्यू था 45 से 47 रुपए के लगभग, जो आज के डेट में अप्रोक्स 135 रुपए है। वहीं एक साल का रिटर्न है 36.5% के लगभग। और ऑल ओवर जब से ये फंड चल रहा है ना, जब से लेकर अभी तक इस फंड ने साल दर साल करके 15% से ज्यादा का एनुअलाइज रिटर्न इन्वेस्टर को दिया है। अच्छा, अब देख लेते हैं होल्डिंग को कि इस फंड के मैनेजर ने कहां कितना एसेट्स लगा रखा है। तो भाई इसमें टोटल 59 कंपनी शामिल है जहां अपना एसेट्स लगा हुआ है। जैसे कि टोटल का सबसे ज्यादा एसेट्स है एनटीपीसी में 9.3%, लार्सन टुब्रो जिसमें 5.9% एसेट्स लगा हुआ है। उसी तरह से Bharti Airtel, ICICI bank, oil and nature gas corporation, HDFC bank, NCC, Tata steel, Axis bank, JM finance, SBI, Gujarat gas, Hindalco, BPCL, ACC limited, ICICI Lombard. इसी तरह से टोटल 59 कंपनी है जो स्क्रीन के सामने आप लोग यहां देख सकते हैं। ऑल ओवर अगर सेक्टर वाइज देखें ना तो टोटल सबसे ज्यादा एसेट्स लगा हुआ है एनर्जी सेक्टर में 27.7%, उसके बाद कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 26.8%, फाइनेंस सेक्टर में 16.2%, उसी तरह से service sector, capital goods, metals and mining जैसे कुछ और भी सेक्टर शामिल है जिसे आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। अब अगर मान लिया जाए कोई व्यक्ति आज से 3 साल पहले इसमें पांच पांच हजार की SIP शुरू करता कि भैया मुझे इसमें SIP शुरू करना है, हर महीने पैसे इन्वेस्ट करने हैं, तो उनका टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो जाता आज तक का 1,80,000 रुपए और उन्हें टोटल रिटर्न कितना मिलता, 60% का रिटर्न उन्हें मिलता। फिर अगर कोई 5 सालों के लिए SIP करता तो सीधे सीधे 110% के लगभग का एब्सोल्यूट रिटर्न उन्हें मिलता। वहीं अगर कोई वन टाइम इन्वेस्टमेंट के रिटर्न को देखे ना तो मान लीजिए जैसे कोई 1 लाख का इन्वेस्ट करता है, यानी 1 लाख का इन्वेस्ट करता है 3 सालों के लिए, तो 3 सालों में उन्हें 210 से 212% के साथ उनका 1 लाख का अमाउंट 3,12,000 रुपए का रिटर्न देगा। सीधे सीधे उनका अमाउंट 3 गुना होने वाला है भाई। और वन टाइम इन्वेस्टमेंट के 5 सालों के रिटर्न को देखें ना तो 5 सालों का एब्सोल्यूट रिटर्न है एक से एक तिरासी परसेंट। इसके बाद आता है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का one of the best mutual fund ICICI Prudential small cap fund direct plan, जिसका all over annualise return more than 18 percent है। पिछले वाले का आंकड़ा पंद्रह साढ़े पंद्रह परसेंट का था, लेकिन इस स्मॉल कैप फंड का 18 से साढ़े अठारह परसेंट का एनुअलाइज रिटर्न है भाई। इसके पास्ट के लॉन्ग टर्म का रिकॉर्ड ना बहुत अच्छा है, इसलिए हमने इसे SIP या लमसम के लिए अच्छा माना है। आप इसमें रिस्क ले सकते हो। और ऊपर से इसे भी फोर स्टार रेटिंग मिला है। फंड साइज छह हजार नौ सौ नवासी करोड़ का है। एक्सपेंस रेशियो वन परसेंट से बहुत कम है, zero point seven three percent. वहीं विद इन एक ईयर का एग्जिट लोड भी वन परसेंट है। और इस फंड में भी कम से कम हंड्रेड की SIP से अपना इन्वेस्टमेंट आप स्टार्ट कर सकते हो। अगर इसके नेट एसेट वैल्यू की बात करें तो तीन साल पहले इसका नेट एसेट वैल्यू था उनतीस से तीस रुपए के बीच, जो अब बढ़कर हो चुका है अप्रोक्स सेवेंटी फाइव रुपए। यहां अगर देखा जाए तो तीन साल का टोटल एनुअलाइज रिटर्न है अड़तीस से उनतीस परसेंट, यानी लगभग आप चालीस परसेंट कह सकते हो, ठीक है, अड़तीस से उनतीस परसेंट के लगभग का रिटर्न है। वहीं पांच साल का एनुअलाइज रिटर्न है छब्बीस से सत्ताईस परसेंट, एक साल का रिटर्न है साढ़े छब्बीस परसेंट के लगभग। और ऑल ओवर जब से ये फंड चल रहा है, जब से लेकर अभी तक साल दर साल करके इस फंड ने टोटल मोर देन अठारह परसेंट से ज्यादा का एनुअलाइज रिटर्न इन्वेस्टर को दिया है। अब अगर इसके होल्डिंग की बात करें कि मान लिया जाए हम स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो स्मॉल कैप का फंड मैनेजर कहां और किस किस कंपनी में कितना इन्वेस्ट करेगा, तो ऐसे में टोटल 66 कंपनियों का नाम है, जिसमें Cyient limited, PVR Inox, Krishna institute of medical science, Sky industry, Rolex, EPL, Mahindra life space, Cholamandalam financial, V Mart retail जैसे कुछ बड़ी और ज्यादातर उभरने वाले कंपनियों का नाम शामिल है। अगर इन सभी को सेक्टर के रूप में देखा जाए ना, तो इस फंड का टोटल में से 19.5 परसेंट एसेट सर्विस सेक्टर में लगा हुआ है। उसके बाद हेल्थ केयर सेक्टर में है टोटल का 15.3 परसेंट, कैपिटल गुड्स में है 13.5 परसेंट, केमिकल सेक्टर में है 12 परसेंट, ऑटोमोबाइल में 9.4 परसेंट। इसी तरह से ये सारा आंकड़ा आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब अगर कोई व्यक्ति इस फंड में तीन साल पहले पांच पांच हजार की SIP शुरू करता तो आज के डेट से तीन साल तक का उनका टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो जाता एक लाख अस्सी हजार रुपए और उन्हें टोटल रिटर्न कितना मिलता दो लाख पैंसठ हजार रुपए। इस दौरान उनका टोटल एब्सोल्यूट रिटर्न होगा, यानी तीन सालों का टोटल एब्सोल्यूट रिटर्न होगा सैंतालीस परसेंट। वहीं अगर कोई बीते पांच सालों के लिए पांच पांच हजार की SIP शुरू करता तो तीन लाख के बदले उन्हें मिलता छह लाख तीस हजार रुपए के लगभग। इस केस में पांच सालों का एब्सोल्यूट रिटर्न होगा एक सौ दस से एक सौ ग्यारह परसेंट के बीच। इसके बाद अगर कोई वन टाइम इन्वेस्टमेंट के रिटर्न को कैलकुलेट करे ना, तो भाई साहब इसके तीन सालों का एब्सोल्यूट रिटर्न है मोर देन 167 परसेंट, यानी 167 परसेंट से भी ज्यादा का रिटर्न आपको तीन सालों में मिल रहा है। और पांच सालों का एब्सोल्यूट रिटर्न होगा 225, 225 परसेंट से भी ज्यादा। देखो भाई, अगर आप लोग इन्वेस्ट करना चाहते हो तो केवल आईसीआईसीआई ही नहीं बल्कि किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले आपको रिस्क लेना ही पड़ेगा। जब तक आप रिस्क नहीं लोगे जब तक आपको रिटर्न मिलेगा ही नहीं, रिस्क लेना ही होगा तब जाकर आपको रिटर्न मिलेगा। और ऊपर से ये तो म्यूचुअल फंड है तो कैसे आप रिस्क नहीं ले सकते।
ऐसे में क्या है कि अगर आप चाहते हो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में रिस्क लेना, इसमें इन्वेस्ट करना, तो बताया गया ये टॉप 3 म्यूचुअल फंड आपके लिए सही रहेगा, बढ़िया रिटर्न आपको करके देगा। लेकिन मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि जरूरी नहीं है कि आप इसी म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट करो। 90 म्यूचुअल फंड है, 90 फंड है आईसीआईसीआई बैंक के, तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप इसी 3 फंड में आप इन्वेस्ट कर दो। अब हो सके मुझे ये फंड बेहतर लगा, मुझे मेरे हिसाब से जो फंड बेहतर लगा मैंने 3 आपको बताया कि नहीं बताया। अब हो सके आपको कोई और फंड बेहतर लग जाए। अब जैसे एक फंड है ICICI Prudential India opportunity fund, हालांकि ये फंड अभी तो नया है, लेकिन जब से ये फंड चल रहा है ना, लगभग चार साढ़े चार सालों का है, जब से ये फंड चल रहा है, जब से लेकर अभी तक का टोटल 22, 23, 24% के लगभग का रिटर्न इन्होंने इन्वेस्टर को गेन करके दिया है। तो मैं कैसे कह दूं कि मेरे द्वारा ही बताया गया टॉप 3 म्यूचुअल फंड बेहतर है, लेकिन हाँ कुछ ना कुछ उसमें कमी पाया गया, इसलिए हमने बाकी सबको साइड करके इन तीनों फंड को बेहतर चुना है। ठीक है जी, तो मुझे मेरे हिसाब से जो बेस्ट म्यूचुअल फंड लगा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का, उसके बारे में मैंने आपको बताया। अब हो सके आपको कोई और फंड बेहतर लग सकता है, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि mutual fund are subject to market risk, जब तक आप इसे अच्छे से परख ना लो जब तक इसमें इन्वेस्ट आप ना करो। तो ये पूरा डिटेल था दोस्तों ICICI Prudential best mutual fund का। हमें उम्मीद है कि आपने इन सारे म्यूचुअल फंड के बारे में अच्छे से जाना होगा, अच्छे से समझा भी होगा। अब ये डिसाइड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए कि किस फंड में इन्वेस्ट करना है या फिर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में इन्वेस्ट करना भी है या नहीं करना है। लेकिन अगर फिर भी कोई सवाल हो या कोई प्रॉब्लम हो इस वीडियो से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट पे पूछ सकते हैं। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, देर किस बात की, क्योंकि इस तरह के कई सारे उपयोगी वीडियोज आए दिन इस चैनल पे अपलोड होते रहते हैं। तो ऐसे और उपयोगी वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और यह वीडियो उपयोगी लगा हो तो इसे लाइक भी जरूर करें।